Hello everyone, welcome to logic Pathshala channel. आज के इस video में हम कवर करने वाले हैं Monthly current affairs. तो December 2022 के जो Monthly current affairs है उसका ये लास्ट पार्ट है। इसमें हम कवर करेंगे सभी इंटरनेशनल न्यूज़ और सभी Sports News. तो जो पूरे दिसंबर महीने की आपकी न्यूज़ रही उन सभी को कवर करेंगे। अगर आप बाकी वीडियोस भी देखना चाहते हैं क्योंकि वो सभी इंपॉर्टेंट है, तो मंथली playlist का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। उसमें आपको हर एक मंथ की जो भी हम Monthly current affairs करते हैं वो सभी वीडियोस मिल जाएंगी। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप और भी अदर वीडियोस को चेक करना चाहते हैं वो सभी देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे स्टैटिक जीके की हमारी एक अलग playlist बनी है जिसमें आपको सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस मिल जाएंगी। Current affairs के जो टॉपिक्स आते हैं आपके वो सभी की भी एक अलग playlist है। तो आपकी आसानी के लिए ही ये playlist बनाई गई है, तो आप लोग इन playlist को ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं video को, और इस video का pdf आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। शुरू करते हैं इंटरनेशनल न्यूज़ से। पहला क्वेश्चन है, recently India has given permission to which of the following countries electricity authority to export additional 40 megawatts of electricity from two more hydro electric project. तो भारत ने किस देश के बिजली प्राधिकरण को दो और जल विद्युत परियोजनाओं से अतिरिक्त 40 मेगावाट जो बिजली है उसे निर्यात करने की अनुमति दी है। तो ये किसके लिए दी गई है? आंसर हो जाएगा नेपाल के लिए। नेपाल की बात करते हैं, कैपिटल है काठमांडू, करेंसी है नेपालीज रुपी, प्रेसिडेंट है विद्या देवी भंडारी। और देखिए यहाँ पे भी नए प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट हुए थे Pushpa Kamal Dahal. Recently the union cabinet has approved the opening of new consulates in which of the following countries. तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस देश में नए वाणिज्य दूतावास खोलने को मंजूरी दी है? सही आंसर हो जाएगा मालदीव और लिथुआनिया में नए वाणिज्य दूतावास खोलने को मंजूरी दी गई है। मालदीव की कैपिटल है माले, करेंसी है रुपया, प्रेसिडेंट है इब्राहिम मोहम्मद सोली। लिथुआनिया की कैपिटल है विल्नियस और यहाँ पे करेंसी है यूरो। अगला क्वेश्चन है, Pushpa Kamal Dahal has been appointed as the new prime minister of which country. So मैंने आपको पहले ही क्वेश्चन में बताया था ना कि ये भी नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं नेपाल देश के। इन्होंने सक्सीड किया है Sher Bahadur Deuba. Former President Abdullah Yameen has been sentenced to 11 years in prison after being found guilty of money laundering and bribery. Abdullah Yasmin was the president of which country? So इन्हें 11 सालों की सज़ा सुनाई गई है। ये मनी लॉन्ड्रिंग और रिश्वतखोरी में दोषी पाए गए। ये किस देश के राष्ट्रपति थे? तो अब्दुल्ला जो यामीन ये मालदीव के राष्ट्रपति थे और इन्हें 11 सालों की देखिए सज़ा सुनाई गई है।
The first air exercise Veer Guardian 23 from January 16 to 26 will be conducted between which of the following two countries. तो वीर गार्डियन जो एक्सरसाइज ये पहली ही बार होगी, 16 से 26 जनवरी तक इसका आयोजन होगा और ये एक्सरसाइज होगी इंडिया और जापान के बीच। कहाँ पे होगी? तो हयाकुरी एयरबेस और इरुमा एयरबेस है जापान में, जहाँ पे इस एक्सरसाइज का आयोजन किया जाएगा। तो याद रखिएगा ये पहला ही एडिशन रहेगा, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है Sitiveni Rabuka has been elected as a new prime minister of which country? Answer है फिजी। तो फ्रेंड्स फिजी देश के जो हैं ये नए प्रधानमंत्री जो हैं चुने गए हैं। फिजी की कैपिटल है सुबा और यहाँ पे करेंसी है फिजियन डॉलर। तो देख सकते हैं पैसिफिक ओशियन में छोटे आइलैंड्स हैं और यही है, ये कौन सी कंट्री है? Fiji. Which of the following country will host the thirteenth World Trade Organization ministerial meeting? तो फरवरी 2024 में तेरहवें विश्व व्यापार संगठन मंत्री स्तरीय जो बैठक है इसकी मेज़बानी कौन सा देश करेगा? सही आंसर है यूएई जो है इसकी मेज़बानी करेगा। इसमें डब्ल्यूटीओ के जो भी मेंबर्स हैं देखिए वो एक साथ आएंगे, जिसमें कंट्रीज़ और जो कस्टम यूनियंस हैं वो सभी जो भी ट्रेड एग्रीमेंट्स को लेके जो मैटर्स हैं उनके ऊपर डिसीज़न वो यहाँ पर लिए जाएंगे। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की कैपिटल है अबू धाबी, करेंसी है दिरहम, प्रेसिडेंट है Mohammed bin Zayed Al Nahyan. World Trade Organization की स्थापना हुई फर्स्ट जनवरी 1995। इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्ज़रलैंड। डायरेक्टर जनरल है नाइजीरिया के नगोजी ओकोन्जो इवेला और मेंबर कंट्रीज़ है 164। Which country topped in the Global Food Security Index 2022? तो वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक में सबसे ऊपर रहा है फिनलैंड देश। इंडिया की इसमें रैंक रही है सिक्सटी एट्थ और ध्यान रखेंगे चाइना की पोजीशन भी वो है twenty fifth. India and which country to launch ferry service between Kankesanthurai and Pondicherry? Bharat और कौन सा देश जनवरी 2023 में कांकेसंथुराई और पौंडीचेरी के बीच में एक नौका सेवा को शुरू करेंगे? तो ये नौका सेवा शुरू होगी इंडिया और श्रीलंका के बीच। इस तरह के देखिए इंगेजमेंट से ना जो विद फॉरेन रेवेन्यू है वो काफ़ी जनरेट होता है और ये भारत में आने वाले जो बुद्धिस्ट पिलग्रिम्स हैं उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंस हो जाएगा। श्रीलंका की कैपिटल है श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे और कोलंबो। करेंसी है श्रीलंकन रूपी। प्रेसिडेंट है रानिल विक्रमसिंघे और प्राइम मिनिस्टर है Dinesh Gunawardena.
Indian origin Leo Varadkar has been re-elected as a prime minister of which country? Right answer is Ireland देश के ये फिर से प्रधानमंत्री अपॉइंट हुए हैं। Which edition of Indo Nepal joint training exercise Surya Kiran between India and Nepal, जो कि स्टार्ट हुई नेपाल के आर्मी बैटल फील्ड जो कि है सलझंडी में। तो यहाँ एडिशन पूछा गया है, इसका एडिशन हुआ है सोलवा। एक्सरसाइज का नाम है सूर्य किरण और किस किस के बीच में हुई, इंडिया और नेपाल के। वेन्यू ज़रूर ध्यान रखिएगा, इसका उद्देश्य क्या है देखिए, संयुक्त राष्ट्र के शासनादेश के तहत दोनों सेनाओं की जो इंटरऑपरेबिलिटी यानी जो अंतर क्षमता है उसको बढ़ाने के लिए एक्सरसाइज की गई। United Nations member states have removed which of the following country from UN women's right groups recently? किस देश को संयुक्त राष्ट्र महिला अधिकार समूह से हटा दिया गया है? आंसर है ईरान को इससे हटाया गया है। ईरान की कैपिटल है तेहरान, करेंसी है रियाल और प्रेसिडेंट है Ebrahim Raisi. Which country has for the first time emerged as a top oil supplier to India, replacing Iraq in November 2022? So नवंबर में इराक की जगह भारत को शीर्ष तेल आपूर्तिकर्ता के रूप में जो देश उभरा है कौन सा है? रशिया। रशिया की कैपिटल है मॉस्को, करेंसी है रूबल, प्रेसिडेंट है Vladimir Putin. Which edition of India and Kazakhstan joint training exercise Kazind starts at Umroi Meghalaya? देखिए क्वेश्चन में ही दो तीन क्वेश्चन क्या छुप गए हैं कि जो काजिंद एक्सरसाइज है ये हुई इंडिया और कजाकिस्तान के बीच, स्टार्ट हुई मेघालय की उमरोई से। एडिशन की बात करते हैं तो कौन सा है ये? Sixth edition. Which country's finance minister has printed the first bank notes with two women's signature? किस देश के वित्त मंत्री ने दो महिलाओं के हस्ताक्षर वाला जो पहला नोट बैंक नोट है इसे छापा है? तो इस नोट पे इन दोनों महिलाओं के हस्ताक्षर हैं और ये यूएस की फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा प्रिंट किया गया है। इनका नाम क्या है जिनका सिग्नेचर है? Janet Yellen and Lynn Malreva. तो वन डॉलर और फाइव डॉलर की जो करेंसी का नोट है उन पे इन दोनों के सिग्नेचर किए गए हैं। Which country has surpassed a new anti-smoking law which banned the future generation of New Zealand from purchasing tobacco? So आने वाली पीढ़ी को तंबाकू खरीदने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। ऐसा एक जो एंटी स्मोकिंग लॉ है इसे पास किया है न्यूजीलैंड गवर्नमेंट ने। न्यूजीलैंड की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो न्यूजीलैंड की कैपिटल है वेलिंगटन, करेंसी है डॉलर, जेसिंडा आर्डन है यहाँ की प्राइम मिनिस्टर।
अगला क्वेश्चन है, where is India global forum being held on 13 to 15 December 2022? तो इसका जो आयोजन है ये कहाँ पे किया गया? यार आंसर है दुबई में किया गया। और इस फोरम में इंडिया की तरफ से राजीव चंद्रशेखर ने इसे अटेंड किया। इसकी थीम जो रखी गई वो है globalisation of Indian tech and innovation talent. Which of the following country will host an international conference जो कि है standing with the Ukrainian people? इसकी मेज़बानी कौन सा देश करेगा? आंसर है फ्रांस इसकी मेज़बानी करेगा। इसका उद्देश्य ये है कि यूक्रेन में लोगों को जो ह्यूमैनिटेरियन नीड चाहिए, यानी उनको मानवीय ज़रूरतों को, उनकी मानवीय ज़रूरतों को पूरा करना। Which of the following country has successfully launched first ever Arab built lunar spacecraft जो कि है राशिद रोवर? किस देश ने हाल ही में अरब निर्मित चंद्र अंतरिक्ष यान राशिद रोवर को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया है सफलतापूर्वक यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने। इसे स्पेस एक्स के फॉल्कन 9 रॉकेट से स्पेस में भेजा गया। तो रॉकेट का नाम ज़रूर ध्यान रखिएगा। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की कैपिटल है अबू धाबी, करेंसी है दिरहम, प्रेसिडेंट है Mohammed bin Zayed Al Nahyan, prime minister है Mohammed bin Rashid Al Maktoum. The seventh edition of naval special force exercise Sangam has been held in Goa. तो ये जो एक्सरसाइज है ये इंडियन नेवी की किस कंट्री के साथ में हुई है? तो ये एक्सरसाइज हुई है इंडिया की यूएसए के साथ में। एक्सरसाइज का नाम है संगम। एडिशन इसका हुआ सेवेंथ और एक्सरसाइज हुई कहाँ पे? तो ध्यान रखिएगा गोवा में। सबसे पहली बार एक्सरसाइज कंडक्ट कराई गई थी 1994 में। What is the name of Peru's first female president? तो पेरू देश की पहली महिला राष्ट्रपति का नाम क्या है? दिना बोलुआर्टे। पेरू की बात करते हैं तो ये तीसरा लार्जेस्ट कंट्री है साउथ अमेरिका की। आप लोकेशन देख सकते हैं। करेंसी है सोल। यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है Spanish. The twelfth World Hindi Conference will be organised by the Ministry of External Affairs in collaboration with which country? So 15 से 17 फरवरी 2023 तक इसका आयोजन होगा बारहवां वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस का। तो किस देश के साथ मिलकर इसे आयोजित किया जाएगा? तो सही आंसर है फिजी। इसकी जो थीम रखी गई वो है Hindi from traditional knowledge to artificial intelligence. Fiji की कैपिटल है सुवा, करेंसी है Fijian dollar. The eighteenth meeting of joint working group on security and border management between India and which country was held?
तो भारत और किस देश के बीच सुरक्षा और सीमा प्रबंधन पर संयुक्त कार्य समूह की 18वीं बैठक आयोजित की गई? तो ये हुई इंडिया और बांग्लादेश के बीच। इंडिया की तरफ से इसमें लीड किया पीयूष गोयल ने और बांग्लादेश की तरफ से थे ए के मुखलेश्वर रहमान। सो इस बैठक में देखिए कुछ इश्यूज़ के ऊपर एक तरीके से चर्चा की गई, जैसे कि इलीगल जो क्रॉसिंग होती है या फिर टेररिज्म के बारे में उसका मुकाबला कैसे करें, स्मगलिंग, इन सभी के बारे में मीटिंग में डिस्कशन किया गया। बांग्लादेश के कैपिटल है ढाका, करेंसी है टका, प्रेसिडेंट है अब्दुल हामिद, प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना और यहाँ का नेशनल स्पोर्ट है kabaddi. Which country has unveiled its latest high-tech strategic bomber, the B-21 Raider? इसका अनावरण किया है किसने? यूएस ने इसका अनावरण किया है। बी वन जो बी ट्वेंटी वन जो राइडर ये है, ये कैपेबल है carrying a nuclear payload. Nuclear payload को ले जाने में पूरी तरीके से सक्षम है और इसे बिना क्रू के उड़ाया जा सकता है। This seventh edition of Sangam, okay, ये हमने कवर कर लिया है, यूएसए के साथ में एक्सरसाइज हुई थी। नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। According to a report by a US think tank early warning project, which country has topped the list of countries at the highest risk of experiencing new mass killings? तो इसमें सबसे ऊपर कौन सी कंट्री है? इसमें है सबसे ऊपर पाकिस्तान। इंडिया की इसमें रैंक रही है एट्थ प्लेस पे और इसे जारी किया है जो यूएस का थिंक टैंक है अर्ली वार्निंग प्रोजेक्ट ने। UNESCO released has recommended the Great Barrier Reef on a list of World Heritage Sites in danger. तो जो ग्रेट बैरियर रीफ है ना, इसे यूनेस्को ने खतरे की जो सूची है उसमें रखा है। ये ग्रेट बैरियर रीफ किस देश में स्थित है? तो ये है ऑस्ट्रेलिया में। ग्रेट बैरियर जो रीफ है ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा कोरल रीफ इकोसिस्टम है। यूनेस्को ने इस तरीके की डेंजर जो लिस्ट है उसमें 52 इस तरीके के साइट्स जो हैं उनको रखा है ताकि उनको प्रोटेक्ट करने के लिए जो एक्शन है वो लिया जा सके। यूनेस्को की फुल फॉर्म है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. इसकी फॉर्मेशन हुई 16 नवंबर 1945। हेडक्वार्टर है इसका पेरिस में। डायरेक्टर जनरल है ऑड्रे अजोले जो कि फ्रांस के हैं। मेंबर कंट्रीज़ है 193। फ्रेंड्स, ये थी हमारी जो कि आपकी इंटरनेशनल न्यूज़ थी। अब कवर करते हैं स्पोर्ट्स न्यूज़ को। पहला क्वेश्चन है, who has become the IPL 2023 most expensive ever buy in the players auction? अभी तक के सबसे महंगे खिलाड़ी जो ऑक्शन में बिके हैं उनका नाम है सैम करन। सैम करन वैसे तो देखिए इंग्लैंड के प्लेयर हैं, लेकिन कौन सी टीम में गए हैं आईपीएल में? पंजाब किंग्स में।
Who has been appointed by Hockey India as a captain of the Indian men's hockey team? तो देखिए अभी 2023 में जो हॉकी का मेंस का वर्ल्ड कप होने वाला है उसके लिए जो इंडिया की मेंस हॉकी टीम है उसके कैप्टन अपॉइंट किए गए हैं हरमनप्रीत सिंह। तो ये जो इससे पहले जो देखिए एडिशन हुआ था फोर्टीन्थ एडिशन हुआ था और खेला गया था उड़ीसा में 2018 में। Who won the gold at the sixth elite national women's boxing championship in Bhopal? तो इसमें गोल्ड मेडल जीता है किसने? लवलीना बोरगोहेन। और एक और नाम ध्यान रखेंगे निखत जरीन। इन दोनों ने ही अपनी अपनी कैटेगरी में कौन सा मेडल जीता है? Gold. Which of the following city will host the thirty six Asian Wrestling Championship 2023? छत्तीसवीं जो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप है इसकी मेज़बानी कौन सा शहर करेगा? नई दिल्ली। Which team has been crowned as a champions of fourth tennis premier league 2022? तो ये जो टेनिस प्रीमियर लीग है ये किस टीम ने जीती है? ये जीती है हैदराबाद स्ट्राइकर्स ने। फाइनल जो हुआ था ये पुणे महाराष्ट्र में जो है इसका आयोजन किया गया था। Who has clinched the ISSF President's Cup held in Cairo, Egypt? मिस्र के काहिरा में आयोजित आईएसएसएफ प्रेसिडेंट्स कप किसने जीता है? आंसर है रुद्राक्ष पाटिल ने जीता है। Stephanie Frappart of which country will be the first woman to referee a men's world cup match? तो 2 दिसंबर 2022 को देखिए मेंस वर्ल्ड कप जो मैच हुआ उसमें पहली वुमेन रेफरी बनी स्टेफनी फ्रेफर्ट। ये किस देश की है? तो ये पूछा गया, ये है फ्रांस की। Who broke the national record in the men's 200 meter individual medley heats at the short course world championship in Melbourne? पुरुषों की 200 मीटर व्यक्तिगत मेडले हीट में राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसने तोड़ा है? शिवा श्रीधर ने। Which player hit a world record seven sixes in a 49th over of Maharashtra Vijay Hazare Trophy quarter final? Uttar Pradesh के अगेंस्ट के मैच हुआ था और इन्होंने फोर्टी नाइन्थ ओवर में सात छक्के मारकर विश्व रिकॉर्ड बनाया। किसने बनाया है? ऋतुराज गायकवाड़ ने। तो जो मैच हुआ था ये हुआ था अहमदाबाद में और उत्तर प्रदेश के अगेंस्ट ये मैच हो रहा था। Which of the following cricket team जिसने जीता है विजय हजारे ट्रॉफी 2022? तो विजय हजारे ट्रॉफी का टाइटल किस टीम ने जीता है? सही आंसर है सौराष्ट्र ने। सौराष्ट्र ने फाइनल में महाराष्ट्र को डिफीट किया, याद रखिएगा। इसमें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का टाइटल मिला ऋतुराज गायकवाड़ को, प्लेयर ऑफ द मैच का टाइटल मिला है शेल्डन जैक्सन को।
Who has become the sixth highest run scorer for India in ODIs recently? Bharat के लिए छठे सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बने? सही आंसर है रोहित शर्मा। रोहित शर्मा से पहले सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, सौरव गांगुली, राहुल द्रविड़, एम एस धोनी, ये सभी लीडिंग रन स्कोरर हैं इंडिया के। Who won silver at the 2022 World Weightlifting Championships in Colombia? विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप में रजत पदक किसने जीता है? आंसर है Mirabai Chanu. Who has become the seventy seventh chess grand master of India? तो भारत के सेवेंटी सेवन चेस ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? संकल्प गुप्ता। याद रखेंगे फ्रेंड, और सॉरी आदित्य मित्तल बने हैं सेवेंटी सेवेंथ नंबर के चेस ग्रैंड मास्टर। इसके बाद सेवेंटी एट्थ भी मैं आपको बता देती हूँ कौन बने हैं, कौस्तव चैटर्जी। और जो आदित्य मित्तल है ना, ये महाराष्ट्र से हैं। नेक्स्ट चलिए हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं। Who set a national record in the women's 50 metre breast stroke at the FINA World Swimming Championships in Melbourne Australia? महिलाओं की 50 मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक में जो नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया है, किसने बनाया है? आंसर है चाहत अरोड़ा। ये हुआ था वर्ल्ड स्विमिंग चैंपियनशिप का sixteenth edition. Who has made a world record of making the fastest double century in ODI against Bangladesh? So Bangladesh के खिलाफ एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में सबसे तेज इन्होंने डबल सेंचुरी बनाई, यानी 200 रन कंप्लीट करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है और ये बनाया है ईशान किशन ने। और ईशान किशन ने 126 बॉल्स में ही डबल सेंचुरी अपनी बनाई। ही ये सेवेंथ बैटर बनी है पूरे वर्ल्ड में जिन्होंने इस टारगेट को अचीव किया और इंडिया में से बनी है fourth player after Sachin Tendulkar, Rohit Sharma और Virender Sehwag. Who has won the gold medal at the Peru Para Badminton International Championship in Lima? Lima में जो ये चैंपियनशिप हुई है इसमें गोल्ड मेडल जीता है सुकांत कदम ने। नेक्स्ट है who has won the gold in the women's air pistol 65 national shooting championship competition in pistol events, जो कि हुआ भोपाल में। तो इसमें स्वर्ण पदक जीता है किसने? दिव्या ने। जो ओलंपियन मनु भाकर हैं उन्होंने जूनियर वुमेन्स एयर पिस्टल में एयर पिस्टल जीती, इसमें ईशा सिंह को उन्होंने डिफीट किया। Who has become the third cricketer in history to score 10,000 test runs recently? तो 10,000 टेस्ट रन बनाने वाले इतिहास में तीसरे जो क्रिकेटर बने हैं उनका नाम है जो रूट।
Who has won the ICC Women's Player of the Month for November 2022? तो नवंबर के लिए ICC player of the month का खिताब जीता है वुमेंस में बात करते हैं सिद्रा अमीन ने, और मेंस में भी ध्यान रखेंगे Jos Buttler. Karim Benzema announced his retirement from international football after the FIFA World Cup 2022 came to an end. So जो करीम बेंजेमा है ये बिलोंग करती हैं फ्रांस से। फीफा वर्ल्ड कप इस बार किस टीम ने जीता? ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, अर्जेंटीना की टीम ने जीता। फाइनल में अर्जेंटीना की टीम ने डिफीट किया था फ्रांस को। ये इस बार कहाँ पे मैचेस हुए थे? तो इसे होस्ट किया था कतर देश ने। Which player was crowned 2022 Women's Tennis Association Player of the Year for the first time in her career? पहली बार 2022 महिला टेनिस संघ प्लेयर ऑफ द ईयर का ताज पहनाया गया है पोलैंड की ईगा स्विटेक को। यहाँ आप अलग-अलग देख सकते हैं, इसे double team of a year के लिए बारबरा क्रेजिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा को चुना गया। Most improved player of the year के लिए चुना गया ब्राज़ील की बीट्रिस हैडेड मैया को। Comeback player of the year के लिए जर्मनी की तजाना मारिया को चुना गया। Newcomer of the year के लिए चुना गया चाइना की जेंग क्विंगवेन को। तो ये सभी हमें ध्यान रखने हैं। Who has won the men's single title after defeating Indonesia's Anthony Ginting at the season-ending World Tour Finals in Bangkok? तो मेंस सिंगल का टाइटल जीता है विक्टर एलेक्सन ने, और इसमें वुमेन सिंगल का टाइटल जीता है जापान की अकाने यामागुची ने। Which team won the FIFA World Cup 2022? तो मैंने आपको बताया, आपको याद भी होगा, अर्जेंटीना की टीम ने जीता, डिफीट किया, इसमें फ्रांस को डिफीट किया गया। गोल्डन बूट का जो अवार्ड है वो मिला फ्रांस के किलियन मबाप्पे को, और गोल्डन बॉल जो मिली है वो मिली है लियोनल मेसी को, जो कि अर्जेंटीना से हैं। Who has been crowned the International Tennis Federation World Champion in the men's category? तो मेंस कैटेगरी के लिए चुना गया है किसे? राफेल नदाल को। और वुमेन्स में ध्यान रखेंगे ईगा स्वेटेक को। Indian women's hockey team won FIH Nations Cup by defeating which country in Spain? तो सबसे पहले ध्यान रखेंगे जो एफआईएच नेशंस कप हुआ ये इंडिया की वुमेंस की हॉकी टीम ने जीता। इसमें उन्होंने डिफीट किसे किया? तो स्पेन की टीम को इन्होंने डिफीट किया था। मैचेस भी स्पेन में हुए थे। इंडियन टीम की कैप्टन कौन थी इसमें? Savita Punia. Which of the following team has won ninth season of Pro Kabaddi League title? Right answer है फ्रेंड्स, जयपुर पिंक पैंथर्स ने प्रो कबड्डी लीग के नौवें सीजन का खिताब जीता। फाइनल में डिफीट इन्होंने किया पुनेरी पलटन को।
नेक्स्ट है Rahman Rehan Ahmed has become the youngest men's test cricketer to take a five wicket on debut. Rehan Ahmed जो है कौन सी कंट्री से हैं? तो ये है फ्रेंड्स इंग्लैंड से। Which of the following country will host the next football club world cup? तो फरवरी 2023 में जो अगला फुटबॉल क्लब वर्ल्ड कप होगा इसकी मेज़बानी कौन सा देश करेगा? मोरक्को इसकी मेज़बानी करेगा। जो लास्ट अभी रिसेंट एडिशन हुआ था फरवरी 2022 में, ये हुआ था यूएई में और इसे जीता था इंग्लिश फुटबॉल क्लब चेल्सी ने। फीफा के अपकमिंग इवेंट्स देख सकते हैं। फीफा वर्ल्ड कप अब 2026 में होगा कनाडा, मैक्सिको, यूएसए में, जिसमें 48 टीम्स होंगी। अंडर 20 वुमेंस वर्ल्ड कप हुआ कोस्टा रिका में। जो अंडर 17 वुमेंस वर्ल्ड कप हुआ था ये इंडिया में हुआ था और 2023 वाला होगा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में। Who has won the Top Arena Junior International Badminton Championship? ये चैम्पियनशिप हुई कुआलालंपुर मलेशिया में और ये जीती गेतो सोरा ने। Who among the following has been named nominee for the ICC Emerging Men's Player Cricketer of the Year Awards? तो देखिए अभी नॉमिनेट किया गया है। अगर मेंस की बात करें तो अर्शदीप सिंह को नॉमिनेट किया गया और वुमेंस में ध्यान रखेंगे इंडिया की रेणुका सिंह और इंडिया की यस्तिका भाटिया, इन दोनों को नॉमिनेट किया गया है। आईसीसी की फुल फॉर्म है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। इसकी फॉर्मेशन हुई 15 जून 1909। हेडक्वार्टर है इसका दुबई यूएई में। चेयरमैन है ग्रेग बार्कले जो कि है न्यूजीलैंड से। डेप्यूटी चेयरमैन है इमरान ख्वाजा, ये सिंगापुर से हैं। सीईओ हैं जियोफ एलार्डिस, ये ऑस्ट्रेलिया से हैं। जनरल मैनेजर हैं वसीम खान। मेंबर्स हैं इसके 108। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी कंप्लीट video जिसमें आज हमने सभी इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल न्यूज़ और जो भी आपकी स्पोर्ट्स न्यूज़ है उन सभी को कवर कर लिया है। तो अब आपके Monthly current affairs दिसंबर के कंप्लीट हो गए हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं आपको मिलूंगी अनदर इंपॉर्टेंट क्लास में। Thank you so much for watching this video.